चैप्टर वन, क्या खरीदे। एवरेज इन्वेस्टर निवेश के क्षेत्र में स्पेशलिस्ट नहीं होते हैं। वो अपना समय देते हैं और थोड़ा दिमाग लगाते हैं, निवेश करते हैं और निश्चिंत हो जाते हैं। इसके विपरीत यदि हम निवेश के जादूगर बनने के लक्षणों के बारे में बात करें तो लोग मानते हैं कि बड़े सफल निवेशक दिन भर बैठकर बैलेंस शीट पढ़ते होंगे, कॉर्पोरेट बिजनेस न्यूज़ देखते होंगे, नंबर्स के एक्सपर्ट होते होंगे, दिन भर अकाउंट्स और बुक्स पढ़ते होंगे, पर असल में ऐसा नहीं है। यह सब एक मिथ है। सफल निवेशक आम जीवन बिताते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं, दूरदृष्टि और फोकस के साथ धैर्य रखते हैं, रिसर्च करते हैं और सही जगह निवेश करते हैं। निवेशक एक्सपर्ट नहीं होते पर वो स्किल्ड होते हैं, उन्हें पता होता है कि कब, कहाँ, क्या, कितना देखना है। इसी के आधार पर वो सार्थक पैसा बना लेते हैं। इस पुस्तक के माध्यम से मैं आपको पैसे कमाने के तरीके नहीं बताने वाला हूं, बल्कि Common Stocks से कम जोखिम के साथ बड़ा पैसा कैसे कमाए इस बारे में बताने वाला हूं। मेनली मार्केट में तीन तरह की कंपनीज होती है। फर्स्ट लार्ज कैप, जिन्हें हम स्टेबल कंपनियां कहते हैं, क्योंकि इनके रिटर्न स्टेबल होते हैं, फाइनेंशियल स्ट्रांग होते हैं, इसलिए पैसे डूबने का रिस्क कम होता है। पर यह कंपनियां वही होती है जो अनकॉमन रिटर्न्स पहले ही देकर टॉप पर पहुंचती हैं। आगे भी यह अनकॉमन रिटर्न दे सकती हैं, परंतु इसके चांस थोड़े कम नहीं, बहुत कम होते हैं। यह आमतौर पर सिर्फ स्टेबल रिटर्न दे सकती है। नेक्स्ट मिड कैप कंपनीज होती हैं, पर पहले हम स्मॉल कैप कंपनीज को कवर करेंगे। यह कंपनीज छोटी होती हैं परंतु सुपर मल्टी बैगर रिटर्न्स देने का बहुत दम रखती हैं। स्मॉल कैप कंपनीज में पेनी स्टॉक्स भी होते हैं, पर हम उनके बारे में बिल्कुल बात नहीं करेंगे। स्मॉल कैप में जितनी ग्रोथ की संभावना होती है उतना ही जोखिम भी होता है। हम स्मॉल कैप कंपनीज में Uncommon Profits के लिए तीन तरह की कंपनीज की कैटेगरीज पर फोकस कर सकते हैं। पहली, उन स्मॉल कैप कंपनीज पर फोकस किया जा सकता है जिनमें फ्यूचर ग्रोथ की संभावना हो या फिर वो किसी stable product, item, commodity, asset class, technology, power को फ्यूचर में रिप्लेस कर सकती हैं या फिर उनमें ऐसे कोई चांस नजर आए तब ऐसा होता है तो इसकी डिमांड फ्यूचर में आसमान छू सकती है और कंपनी मल्टीबैगर रिटर्न भी दे सकती है। सेकंड है मैनेजमेंट या ओनरशिप। हमने देखा है यदि कोई बड़ी कंपनी है और वो अपनी डॉटर कंपनी स्टार्ट करती है या ओनर कोई नई कंपनी स्टार्ट करते हैं और आपको पता हो कि यह स्ट्रॉन्ग स्किल्ड मैनेजमेंट है, जैसे इन्होंने पुरानी कंपनी को रन किया है वैसे ही इसे भी अपनी काबिलियत के दम पर आगे बढ़ा सकते हैं, तो यह एक अच्छी अनकॉमन प्रॉफिट वाली चॉइस हो सकती है। इसी बीच बुक में एक स्कॉटलबट मेथड भी है जो आउटस्टैंडिंग स्टॉक्स को कैसे पहचाने इस बारे में है, जिसे हम आगे के चैप्टर्स में कवर करेंगे। थर्ड है निवेशक या इन्वेस्टर।
आमतौर पर देखा जाता है एफआईआई और डीआईआई इन्वेस्टर इंस्टीट्यूशन फंड्स की ओर से देखा गया है कि यह किसी भी शेयर को खरीदने या स्टेक लेने से पहले काफ़ी रिसर्च करते हैं, पूरी कंपनी अंदर बाहर से फ्यूचर ग्रोथ के हिसाब से देखते हैं, फिर इनके द्वारा कंपनीज में स्टेक लिया जाता है। यह सब शेयरों की कीमतों पर काफ़ी असर डालता है, खासकर यदि वो स्मॉल कैप हो तो। हम किसी भी तरीके से आपको स्मॉल कैप्स में इन्वेस्टमेंट की राय नहीं दे रहे, बल्कि यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप इनके स्टेक और शेयर होल्डिंग्स में चेंजेस के आधार पर फोकस और रिसर्च को थोड़ा शिफ्ट कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट में ढेरों स्मॉल कैप कंपनीज लिस्टेड होती हैं। हमें पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड और अपने रिस्क अनुसार बैलेंस्ड रखना चाहिए और अपने पास इमरजेंसी फंड तैयार रखना चाहिए जिसे ज़रूरत के समय ही टच करना चाहिए। नेक्स्ट है मिड कैप कंपनीज। यह वो हैं जिन्हें हम अनकॉमन प्रॉफिट के नज़रिए से सबसे पहले देखते हैं। मिड कैप कंपनीज न बड़ी होती हैं और न छोटी, पर इनमें फ्यूचर में लार्ज कैप बनने के चांस होते हैं। यह अभी अपनी ग्रोथ स्टेजेस में होती हैं। इन कंपनियों में जोखिम की संभावना उतनी नहीं रहती। इस प्रकार की कंपनियां वेल नोन होती हैं। हम सभी आम तौर पर भी इन्हें इनके काम और नाम से पहचानते हैं, इसलिए इन्हें हम Common Stocks कहते हैं। अब हमें इन्हीं पर फोकस करना है। इन कंपनीज के बारे में आमतौर पर काफ़ी जानकारियाँ उपलब्ध होती हैं। हमें इनके बारे में रिसर्च करना है, मैनेजमेंट को जानने की कोशिश करना है, स्टेटमेंट्स की जांच करना है, हो सके तो इनके प्रोडक्ट्स या सर्विस को भी ट्राई कर सकते हैं यदि संभव और सुविधाजनक हो तो। क्योंकि मुझे यदि कल भी यही पसंद थी, आज भी यही पसंद है, तो मैं इस पर विचार कर सकता हूँ। हमें इसी प्रकार की अंडररेटेड कंपनियों की तलाश करनी है जिसे हम जानते हो साइज में बहुत बड़ी न हो पर इसके डूबने के चांस भी बहुत कम हो, क्योंकि कोई इस भी प्रकार की नगीना कंपनी मिस्टर मार्केट से ज़्यादा देर तक नहीं छुप सकती। जिन कंपनियों में ग्रोथ की संभावना होती है, कंपटीशन कम हो, अंडररेटेड हो, सही वैल्यूएशन के आसपास हो और फिर भी खास परफॉर्म न किया हो तो मिस्टर मार्केट इन्हें आसानी से पहचान लेता है और यदि फ्यूचर हो तो वो उन्हें उनकी सही जगह पर पहुंचा देता है। इसलिए हमें उन कंपनियों को पहले से फाइंड करके रखना चाहिए। नोट, एक बात हमें हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि हमें मोस्टली फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज को प्राथमिकता देने की कोशिश करना चाहिए और यदि कुछ भी परेशानी होने पर सीधे एक्सपर्ट्स की सलाह लेनी चाहिए।
शुरुआत धीरे करनी चाहिए क्योंकि गलतियां सभी से होती हैं। किसी शेयर को कब खरीदना चाहिए, कब बेचना चाहिए, यह सब हम आगे के चैप्टर्स में कवर करेंगे, पर उससे पहले नेक्स्ट चैप्टर है खरीदने से पहले कंपनी या business में क्या देखें। किसी भी इन्वेस्टर की आमतौर पर किसी भी स्टॉक को खरीदने से पहले दो इच्छाएं होती हैं, जिसे पहली मैंने जो रिसर्च एनालिसिस की है उसके आधार पर शेयर कुछ टाइम में कई गुना रिटर्न दे, और दूसरी इच्छा मैं जिस भी शेयर में इन्वेस्ट करूं वो लॉन्ग टाइम में इंडेक्स फंड्स को बीट करने वाले रिटर्न दें। Uncommon Profits के लिए हमें कंपनी को इन पंद्रह पॉइंट्स के मापदंडों पर परखना चाहिए। पहला है, क्या कंपनी के पास ऐसा कोई प्रोडक्ट या सर्विसेज है जिनकी ज़रूरत आगे आने वाले वर्षों में कम नहीं होगी। हमने सामान्यतः देखा है जिन कंपनियों की बिक्री एवरेज हो जाती है या घट जाती है, उनके शेयर भी बढ़ते नहीं हैं, क्योंकि सेल्स नहीं तो प्रॉफिट नहीं और फिर प्रॉफिट के हिसाब से शेयर करेक्ट होते जाते हैं। कंपनी के पास हमेशा ऐसे प्रोडक्ट्स होने चाहिए जिनकी डिमांड मार्केट में रहे, कंपटीशन कम हो और समय के हिसाब से मार्केट बढ़े। जैसे जैसे सेल्स बढ़ेगी वैसे वैसे कंपनी की ग्रोथ भी होती रहेगी। कंपनी के पास हमेशा ऐसे प्रोडक्ट्स का पोर्टफोलियो भी होना चाहिए जो जनरेशन के चेंज होने के साथ साथ प्रोडक्ट चेंज और इम्प्रूव होते जाएं और दैनिक जीवन में या सामान्य जीवन में उसका उपयोग होता रहे, जो लॉन्ग टाइम में ग्रोथ के लिए हेल्प करें। नेक्स्ट पॉइंट, कंपनी की साइज के हिसाब से रिसर्च और डेवलपमेंट में की गई कोशिशें कितनी इफेक्टिव हैं। जितनी बड़ी कंपनी होती है उस कंपनी में उतने ज़्यादा रिसर्च और डेवलपमेंट पर वर्क किए जाते हैं। वैसे तो कंपनी छोटी हो या बड़ी उसके लिए आर एंड डी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि दुनिया बहुत तेज़ी के साथ बदलती रहती है और यदि आर एंड डी पर वर्क नहीं किया जाए तो वक्त बदलते देर नहीं लगता। लोगों को याद भी नहीं होगा कि उनके हाथ में कब कीपैड फ़ोन से स्मार्टफोन आ गए। वे उनका यूज़ करते हुए पुरानी बड़ी बड़ी कंपनियों को भी भूल गए जिनका एक टाइम पर बहुत बड़ा मार्केट शेयर था। आर एंड डी वर्क धीरे होने से नई कंपनियां आ जाती है और धीरे धीरे अपना मार्केट शेयर गेन करती जाती हैं और कई पुरानी कंपनियां देखते देखते बर्बाद हो जाती है। इसलिए हमेशा आर एंड डी पर विशेष ध्यान देना चाहिए और हमें ध्यान रखना चाहिए कि कंपनी जो इस पर हजारों डॉलर खर्च कर रही है वो कितना यूटिलाइज हो रहा है और कितना पानी में जा रहा है। यह सभी जानकारी हमें कंपनी रिपोर्ट में आसानी से मिल जाती है। नेक्स्ट पॉइंट, क्या कंपनी के पास एवरेज से अच्छा सेल्स ऑर्गेनाइजेशन है? आमतौर पर सेल्स या सेल्स वालों को इतना इम्पोर्टेंस नहीं मिलता जितना कंपनी के अदर डिपार्टमेंट्स जैसे production, finance, R and D, एचआर, कॉरपोरेट आदि को मिलता है। परंतु हम लोगों को यह ध्यान नहीं रहता कि सिर्फ कंपनी की ही नहीं सारी इकोनॉमी सेल्स पर डिपेंड करती है। यदि कोई बेचेगा नहीं तो कुछ बिकेगा नहीं। No sales, no revenue, no profit तो फिर नो टैक्स। इसलिए सेल्स को हमेशा अच्छा रखना यह हर कंपनी की जिम्मेदारी है। जितना अच्छा सेल्स डिपार्टमेंट परफॉर्म करेगा उतनी कंपनी ग्रो होगी। नेक्स्ट पॉइंट है, क्या कंपनी के पास मीनिंगफुल प्रॉफिट मार्जिन है कि नहीं। हमने कई ऐसी कंपनियां देखी है जो अपनी सेल्स बढ़ाने के लिए लो प्रॉफिट मार्जिन रखते हैं, पर लॉन्ग टर्म में यह बहुत इफेक्टिव नहीं है। माना कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए डिस्काउंट देना ज़रूरी है, परंतु लो प्रॉफिट मार्जिन के कारण कंपनियों के सर्वाइव करने की पॉसिबिलिटी कम हो जाती है। कंपनी को ग्रो करने के लिए प्रॉफिट ज़रूरी होता है। एक निवेशक के तौर पर ऐसी सेल्स किसी काम की नहीं जिससे प्रॉफिट न हो। इसलिए ऐसी कंपनी सिलेक्ट करें जिसके प्रोडक्ट या सर्विस यूनिक हो, कोई आसानी से कॉपी न कर पाए, यानी मोनोपोली बिजनेसेस, मतलब ऐसे बिजनेस जिसके कस्टमर संख्या ठीक ठाक हो परंतु सर्विस या प्रोडक्ट प्रोवाइडर बहुत कम हो, जिससे कंपनी प्रॉफिट मार्जिन सही से डिसाइड कर सकती है और अच्छा मुनाफा कमा कर ग्रो हो सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है लीडरशिप। किसी भी बिजनेस या कंपनी को सफलता से रन करने के लिए सही लीडरशिप बहुत ज़रूरी होती है। एक लीडर में कुछ ज़रूरी क्वालिटीज होना चाहिए, जैसे सही डिसीजन लेने की एबिलिटी होना चाहिए, पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, करेज यानी साहसी होना चाहिए, जिम्मेदारी स्वीकार करने वाला होना चाहिए, हम्बल और मॉडेस्ट होना चाहिए, सेल्फ कंट्रोल्ड और डिसिप्लिन होना चाहिए, ऑप्टिमिस्टिक और विजनरी होना चाहिए, कार्यों के प्रति समर्पित होना चाहिए, मतलब ऐसा जो कभी गलत का साथ न दे। यदि इन क्वालिटीज में से आधी भी किसी लीडर में हो तो कंपनी की ग्रोथ में चार चांद लग जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट, कंपनी के ओनर मैनेजमेंट और एम्प्लॉइज के रिलेशंस। कंपनी एक सिस्टम के रूप में काम करती है। कंपनी के ओनर के मैनेजमेंट और एम्प्लॉय के साथ अच्छे संबंध होने चाहिए। यह तीन कंपनी के ज़रूरी एलिमेंट हैं। इनके बीच कम्युनिकेशन डिस्टर्ब हो जाए तो बहुत प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। यदि मैनेजमेंट और एम्प्लॉय के बीच प्रॉब्लम होगी तो सही गाइडेंस एम्प्लॉइज तक नहीं पहुंचेगा, जिसके कारण आउटपुट खराब हो सकता है, जिससे एंड ऑफ द डे नुकसान कंपनी का ही होगा। इन सब में एक बात सबसे ज़रूरी यह है कि एक आदमी पूरी कंपनी नहीं संभाल सकता, टीम होनी चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी डिसाइड होनी चाहिए और फोकस टारगेट के मार्ग पर ही होना चाहिए। साथ ही कंपनी को सभी के सजेशन सुनने चाहिए, चाहे वो छोटे वर्कर से आए या फिर बड़े एम्प्लॉय से आए। कंपनी को कस्टमर्स के भी फीडबैक लेते रहना चाहिए।
नेक्स्ट पॉइंट है बैलेंस शीट कैसी है। किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट से पहले बैलेंस शीट जांचना जरूरी होता है। कंपनी की real progress, profit and loss इसी में नजर आता है। हमेशा ध्यान देना चाहिए कि कंपनी प्रॉफिट में है तो यह अच्छी बात है, परंतु यह सब रियल है कि नहीं, कोई गड़बड़ या छेड़छाड़ तो नहीं की गई है। हम हमेशा सिर्फ नेट प्रॉफिट पर फोकस करते हैं और यदि कोई कंपनी लॉस कर रही है और एकदम से प्रॉफिट में आ जाती है तो हमें यह जांच कर लेना चाहिए कि जो प्रॉफिट आया है वो सेल्स या कोर बिजनेस के आधार पर ही आया है कि नहीं। पता चले सेल्स तो कम थी और एक्सपेंडिचर ज़्यादा था और अदर इनकम के आधार पर कंपनी प्रॉफिट दिखा दे। इस पर विशेष ध्यान देना चाहिए कि कोर बिजनेस के आधार पर ही कंपनी तरक्की करे, न कि इधर उधर से। यह सब हमें बैलेंस शीट में मिल जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है growth and debt. Business grow होना अच्छी बात है। मालिक या शेयर होल्डर्स होने के नाते हम हमेशा खुश होंगे जब कंपनी की तरक्की होगी तब। जैसे आपने देखा होगा कंपनी के रिजल्ट के दिन शेयर में भारी अप डाउन होते हैं। इसकी मेन वजह ग्रोथ ही होती है। क्या नंबर आए, सेल्स बढ़ी या घटी, कितना प्रॉफिट रहा, यह कंपनी के फ्यूचर को डिसाइड करता है। इसलिए हम मानते हैं ग्रोथ अत्यावश्यक है, परंतु हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि ग्रोथ का क्या आधार है। आमतौर पर कंपनियां बिजनेस ग्रोथ के लिए कर्ज लेती है ताकि बिजनेस बढ़े, पर यह कई बार इतना भारी होता है कि बिजनेस को ही ले डूबता है, क्योंकि लोन मांगा और मिल भी गया पर जो बिजनेस से प्रॉफिट चाहिए या वो नहीं मिला। अब यदि इंटरेस्ट ज़्यादा रहे और नेट प्रॉफिट कम, तब फिर कई बार यह धीरे धीरे बिजनेस को ही बर्बाद कर देता है। इसकी जांच हम डेट टू इक्विटी रेशो के आधार पर कर सकते हैं कि कंपनी आसानी से लिया हुआ कर्ज उतारने और ग्रोथ की स्थिति में है कि नहीं। नेक्स्ट पॉइंट है यूएसपी एंड प्रमोशन। हम सबसे पहले यूएसपी देखते हैं। यूएसपी का मतलब होता है यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन। जैसे कंपनी जो बिजनेस करती है वैसे बिजनेस और भी है, पर कंपनी के पास एक यूएसपी है, जैसे हमसे सस्ता कोई नहीं या फिर क्वालिटी में बेस्ट। अब इन यूएसपी के आधार पर कंपनी के अपने लॉयल कस्टमर भी बनेंगे और यह सब देखकर और भी लोग अट्रैक्ट होंगे, जिससे कंपनी की ग्रोथ होगी। नेक्स्ट है प्रमोशन। कंपनी जो बिजनेस करती है उसे लोगों तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी होता है, जिसे प्रमोशन और एडवर्टाइजमेंट के द्वारा किया जाता है। लोग देखेंगे तभी तो आएंगे, और इससे भी ज़्यादा ज़रूरी कस्टमर के दिल तक पहुंचना है। लोग दिन में हजारों चीज़ें देखते हैं पर याद कुछ खास ही होता है। प्रमोशन या एड में कुछ नया या ऐसा होना चाहिए जो दिमाग में क्लिक हो जाए और निकले ही नहीं, जैसे टेढ़ा है पर मेरा है। और समझदार लोग कौन सा पानी पीते हैं, नाम आप जानते ही है। नेक्स्ट पॉइंट है किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले ध्यान रखना चाहिए कि उस कंपनी के बिजनेस में कोई स्पेशल मोट है कि नहीं।
जैसे पहला है मार्केट शेयर मोट। यदि कंपनी ऐसा प्रोडक्ट बनाती है जो मैक्सिमम लोग यूज़ करते हैं, एक ट्रस्टेड ब्रांड है, जैसे कोई कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली कंपनी है जिसका मार्केट शेयर सत्तर परसेंट है, मतलब प्रति सौ कोल्ड ड्रिंक जो बिकती है उसमें से सत्तर इस कोल्ड ड्रिंक कंपनी की है, मतलब कंपनी का मार्केट शेयर मोट अच्छा है। आसानी से कोई भी कंपनी आकर इसको हिला नहीं सकती है। सेकंड मोट, कंपनी किसी माल का इतना ज़्यादा प्रोडक्शन करे कि वो प्रोडक्ट कंपनी को बहुत सस्ते में पड़े ताकि कंपनी इस आगे कम दाम में बेच सके और कंपटीशन से बची रहे। अगला है ब्रांड मोट। कंपनी के ब्रांड की फैन फॉलोइंग इतनी अच्छी हो कि उसके कस्टमर और किसी ब्रांड की तरफ जाएं ही न और कंपनी के लॉयल कस्टमर बने रहें। जैसे कोई स्पेशल मोबाइल फ़ोन कंपनी। हम ऐसे मोट वाले business में Uncommon Profits के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है शॉर्ट टर्म प्रॉफिट या लॉन्ग टर्म प्रॉफिट। कुछ कंपनियां आज के प्रॉफिट्स के लिए काम करती है और कुछ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बिल्ड करने के लिए काम करती है। वैसे जो कंपनी लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से काम करेगी उसके पास लॉयल कस्टमर बनाने के अच्छे चांस हो जाएंगे। ऐसी स्थिति में कंपनी जब चाहे तब कॉस्ट कटिंग कर सकती है और जब चाहे तब कॉस्ट बढ़ा भी सकती है। ऐसा तब होगा जब वो अपने शॉर्ट टर्म प्रॉफिट सेक्रीफाइस करे और रिलेशन बिल्डिंग पर ध्यान दे। ऐसी सोच वाली कंपनी शायद अपने investors को भी कभी निराश नहीं करने की कोशिश करेगी। नेक्स्ट पॉइंट है मैनेजमेंट। क्या मैनेजमेंट खुल के बात करती है जब चीज़ें अच्छी चल रही हो? वो अच्छी और बुरी दोनों बातों को बताती है, सभी के सामने रियल रोड मैप प्रेजेंट करती है। कोई गलती हो भी जाए तो ज़्यादा देर चुप बैठने के स्थान पर हिम्मत दिखाकर सच जल्दी बता दे। हमें उन कंपनियों से दूर रहना चाहिए जो चीज़ें बुरी चल रही हो तब चुप हो जाए और जो बैड न्यूज़ हो तो उसे छुपाए। हमें इस प्रकार की कंपनी से दूरी ही बनाए रखनी चाहिए। नेक्स्ट चैप्टर है कब खरीदे। आप हमेशा सोचते होंगे कि कब खरीदा जाए, तेजी वाले बाजार में खरीदे या मंदी वाले बाजार में, टॉप पर खरीदे या बॉटम पर खरीदे, आईपीओ में खरीदे या लिस्टिंग के बाद खरीदे, सपोर्ट पर खरीदे या फिर ब्रेकआउट के बाद खरीदे, मार्केट क्रैश हो जाए तब खरीदे या फिर जब मार्केट ठीक हो तब खरीदे, स्टॉक फोकस में हो तब खरीदे या फिर साइडवेज हो तब खरीदे। आखिर शेयरों को कब खरीदे यह समझ ही नहीं आता। देखिए, यह सभी के लिए अलग अलग हो सकता है। वैसे इंडेक्स या टॉप कंपनीज को हम कभी भी तेजी या मंदी वाले बाजार में लॉन्ग टर्म के लिए खरीद सकते हैं।
क्योंकि आपने देखा होगा यदि कोई बड़ा क्रैश आने वाला होता है तो इंडेक्स या लार्ज कैप की कंपनियां धीरे धीरे गिरती है और रिकवरी के समय भी सबसे पहले चढ़ना शुरू कर देती है। परंतु मिड और स्मॉल कैप सबसे पहले और सबसे तेजी से सबसे ज्यादा नीचे गिरती है। वैसे इनके ऊपर जाने की स्पीड भी वैसी ही होती है। वैसे देखा जाए तो सभी तरह की कंपनियों में निवेश करने का सबसे सही समय क्रैश के बाद ही होता है। सभी शेयर्स फेयर वैल्यू पर अवेलेबल होते हैं, जो सामान्य टाइम से बहुत अच्छे रिटर्न देते हैं। इस टाइम का इन्वेस्टमेंट काफ़ी जोखिम वाला दिखता है, पर वो उतना रिस्की होता नहीं है। पर सही बात बताए तो ऐसा समय आता ही बहुत कम बार है। आमतौर पर मार्केट साइडवेज ही रहता है, सिर्फ हमें लगता है मार्केट तेजी वाला है या मंदी वाला। सही से देखें तो पता चलता है कि मार्केट ने तीन दिन तेजी दिखाई और दो दिन भारी मंदी दिखाई और सप्ताह के अंत में मार्केट जहां था वही घूमता रहता है और हमें लगता है मार्केट ऊपर या नीचे चला गया है। आमतौर पर स्टॉक्स में एंट्री की अपॉर्चुनिटीज किसी शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम के समय होती है जब प्राइस नीचे आ जाते हैं, पर हमें प्रॉब्लम और कितने दिन चलेगा इस बात पर हमेशा ध्यान देना चाहिए, नहीं तो यह अपॉर्चुनिटीज दो तरफा साबित हो सकती है। बाइंग अपॉर्चुनिटीज सिर्फ तभी नहीं होती जब कोई प्रॉब्लम आए, और भी मौके होते हैं। जैसे कंपनी का जिसके साथ कंपटीशन था उस कंपनी में कोई प्रॉब्लम आ जाए जिससे मार्केट शेयर बढ़ने के चांस हो, या फिर कोई घोषणा हो जाए जिससे कंपनी जिस सेक्टर में हो उसे फायदा हो, कंपनी की मैनेजमेंट में फेरबदल हो और कोई जाना माना नाम कंपनी के साथ जुड़ जाए, या फिर जब कंपनी लोन कर्ज डेट रीपे कर दे जिससे कंपनी पर से बोझ कम हो जाए और एक्सपांशन आसान हो जाए, या फिर कोई अच्छी खबर सामने आ जाए जिससे सेक्टर और कंपनी दोनों को फायदा मिले, तब भी इन कंपनीज पर फोकस कर सकते हैं। इसलिए हमें लगता है यदि हम एक ट्रेडर नहीं है तो हमारे लिए किसी भी शेयर को अनकॉमन प्रॉफिट के लिए खरीदने का समय वो है जब हमने रिसर्च कर ली हो, फंडामेंटल सही हो और मार्केट थोड़ा करेक्शन जोन में हो, शेयर पर खास फोकस न हो और शेयर अंडरवैल्यूड नजर आए, तब उसे लॉन्ग टर्म के लिए बाई करने की सोच सकते हैं। हमें Uncommon Profits के लिए कभी भी पीक सिचुएशन में बाइंग नहीं करनी चाहिए। शेयर पीक पर तब होगा जब फोकस शेयर पर ही हो और सभी उसके बारे में ही बात कर रहे हो, तब ऐसी स्थिति में खेला गया दाव उल्टा भी पड़ सकता है। हम हमेशा देखते हैं लोग गिरते शेयरों में एवरेजिंग करते हैं। मुझे लगता है यह सही नहीं है, हमें एवरेजिंग शेयर के बढ़ने की शुरुआत में करनी चाहिए।
जैसे जैसे शेयर बढ़े एवरेजिंग कम करते जाना चाहिए और जब सभी ग्रीडी हो जाए और स्टॉक पूरी तरह से फोकस में आ जाए तब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की हेल्प से धीरे धीरे प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए। जब भी कंपनी कुछ नया अनाउंस करती है तो शेयर में सर्किट पर सर्किट लगते हैं, फिर धीरे धीरे बात आई गई हो जाती है, तब करेक्शन होता है। फिर कंपनी अनाउंस करती है कि प्रैक्टिस प्रोजेक्ट सक्सेस हो गया है तो फिर शेयरों की कीमत भागने लगती है। जब एक्चुअल स्थिति में प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है तो कई मुश्किलें आती हैं, फिर यह खबर फैलती है तब लोगों को लगता है कंपनी का फ्यूचर खतरे में है, तो फिर से बड़े बड़े करेक्शंस हो जाते हैं, प्राइस लो पर आ जाती है। पर कुछ नया करने पर मुश्किलें तो आती ही है। यह सबसे सही समय होता है एंट्री लेने का। कंपनी धीरे धीरे सुधार के साथ फाइनली प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लेती है, फिर एक प्रोजेक्ट, दो प्रोजेक्ट, तीन और फिर चार प्रोजेक्ट्स तक पहुंच जाती है। अब उसका बेस, मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस, फंड सब ठीक हो जाते हैं। रियल ग्रोथ यहाँ से स्टार्ट होती है। अब कंपनी जो चाहे वो प्रोडक्ट्स बना सकती है, वो भी बिना कोर बिजनेस को अफेक्ट करें। हम इस शेयर को कब बाई करेंगे या एंट्री लेंगे, अब आप शायद समझ गए होंगे। वैसे कई बार मन में ख्याल आता है क्यों न हम सेक्टर वाइज समय के हिसाब से इन्वेस्टमेंट शुरू कर दे। इससे अनकॉमन प्रॉफिट तो बन सकता है, पर इसके लिए हमें मार्केट पर गहरी नज़र बनाए रखने की ज़रूरत होगी। कब कौन सा सेक्टर फोकस में आया या आने वाला है, सेक्टर में कौन कौन से बढ़िया प्लेयर हैं, यह सभी रिसर्च पहले से होनी चाहिए ताकि सही समय पर दांव खेला जा सके। आप सोच रहे होंगे यह तो शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग की बात कर रहे हैं, परंतु ऐसा नहीं है, हम इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं। सेक्टर के भी साइकिल आते हैं जब वो एक दो साल तक लगातार अच्छा परफॉर्म करते हैं, जैसे आईटी, कमोडिटीज, रियल्टी आदि। यदि हमने इनके बारे में पहले से पढ़ा है और इनके बारे में रुचि है तो हम पहले से भाप सकते हैं। इन सभी में एक सबसे ज़रूरी बात यह है कि हम कभी भी समय मार्केट को टाइम करने का दावा नहीं कर सकते। मिस्टर मार्केट हमारी एनालिसिस से नहीं, मार्केट के सेंटीमेंट से चलता है। शेयर बाइंग के लिए सही सेंटीमेंटल स्थिति में होना बहुत ज़रूरी है। कभी भी इमोशनल होकर बाइंग करना हमेशा नुकसानदायक साबित होता है। सभी कभी न कभी भावनाओं में बह जाते हैं, पर हमें कोशिश करना चाहिए कि हम संतुलित स्थिति में हो और सही जगह पर ही ग्रीडी हों। भावनाओं में बहकर नहीं, हमें प्रैक्टिकल डिसीजन लेना चाहिए, अपने सिस्टम को फॉलो करना चाहिए। रूमर्स, बाई सेल न्यूज़, सुनी सुनाई बातों पर अपने डिसीजन लेने से बचना चाहिए। किसी भी शेयर को कब बेचना है इसकी बात हम आगे के चैप्टर में करेंगे। Next chapter when to sell, कब बेचे।
वैसे तो स्टॉक्स बेचने के अनगिनत पर्सनल रीजंस हो सकते हैं, परंतु हम उनके बारे में बात नहीं करेंगे। हम सिर्फ उन्हीं पर विचार करेंगे जो कंपनी से रिलेटेड हो। पहला, स्टॉक्स को खरीदते समय हमसे गलती हो गई थी, हमें बाद में पता चला कि इसमें वो एलिमेंट्स तो मौजूद ही नहीं है जिसे लेकर हमें बाइंग की थी। हमें इमोशनल नहीं प्रैक्टिकल होना चाहिए। हम लॉन्ग टर्म पर फोकस कर रहे हैं, इसलिए कोई भी गलती हमारी सारी उम्मीदों पर पानी फेर सकती है। इस तरह की गलती से दो तरह के लॉस की संभावना होती है, पहले इन्वेस्टेड कैपिटल लॉस की और दूसरा टाइम की, क्योंकि जब तक हमें पता चला उस समय तक का लॉस बुक कर लेना चाहिए, पर यदि हम अपने ईगो के कारण उसे नहीं बेचेंगे तो उतने टाइम में कोई दूसरी अच्छी अपॉर्चुनिटीज भी हाथ से जा सकती है, इसलिए गलती जल्दी सुधारें। हम अनकॉमन प्रॉफिट के पीछे है, जिसका आशय लॉन्ग टाइम में सैकड़ों गुना पैसे कमाने से है। नेक्स्ट पॉइंट है, हमने दूसरे चैप्टर में जिन पॉइंट्स को कवर किया है उनसे रिलेटेड कंपनी में कोई चेंजेस हुए हो और इससे कोई प्रॉब्लम हो सकती है तब भी एग्जिट ले लेनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, यदि कंपनी के पास आने वाले मार्केट के लिए कोई खास प्रोडक्ट्स या सर्विसेज अवेलेबल न हो या वो बदलती दुनिया के साथ आगे न बढ़े तो इससे भी जल्दी एग्जिट ले लेनी चाहिए, नहीं तो मिस्टर मार्केट को जैसे ही पता चलता है वो शेयर को उसकी सही जगह पहुंचा देता है और हम सही जगह से निकलने का मौका गवा देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, यदि कोई नया कॉम्पिटिटर मार्केट में आ गया हो जो हमारे हिसाब से अच्छा परफॉर्म कर रहा हो और आगे भी उसके पास फ्यूचरिस्टिक प्रोडक्ट सर्विसेज अवेलेबल हो तो हमें इन्वेस्टमेंट को स्विच कर लेना चाहिए। वैसे तो रोज नई कंपनियां आती रहती है, पर हमें बार बार स्विचिंग डिसीजन लेने से बचना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है, उस समय शेयर बेच दो जब यह नाटकीय रूप से परफॉर्म कर रहे हो। हो सकता है जब हमने शेयर खरीदे हो उसी के कुछ दिन बाद ही वो बहुत शानदार रूप से बहुत ऊपर चले गए हो, तब हमें थोड़ा प्रॉफिट बुक कर ही लेना चाहिए, भले भी हमने उन्हें लॉन्ग टर्म के लिए खरीदा हो। एक संभावना यह भी है कि जब हमने शेयर खरीदा हो तब हमने उसके लिए गोल और टाइम डिसाइड किया हो, पर यदि गोल टारगेट समय से पहले ही आ जाए तब भी हमें सेम तरीके से थोड़ा प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए और स्टॉप लॉस का उपयोग करना चाहिए। आगे हम उन छह पॉइंट्स को डीप में कवर कर रहे हैं जिन्हें किसी भी स्टॉक से एग्जिट लेने के पहले समझ लेना चाहिए। नंबर एक, शेयर बेचने से पहले जानिए कि क्या खरीदने का उद्देश्य बदल गया है। जब हम किसी कंपनी के शेयर खरीदते हैं तो इसका कोई कारण होना हमेशा महत्वपूर्ण होता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आप कई ऐसे लोगों में से हैं जिन्होंने एक प्रमुख बैंक के शेयर खरीदे क्योंकि आपको इसके सीईओ की फाइनेंशियल नॉलेज पर भरोसा था।
एक बार जब सीईओ चला जाता है तो इसका मतलब है कि आपके निवेश का कारण अब वहाँ नहीं है। इसका मतलब यह नहीं है कि बैंक फेल हो जाएगा या शेयर की कीमतें गिरने वाली हैं। हालाँकि आपका निवेश उस विशेष फैक्टर पर आधारित था, इसलिए आपके शेयरों को बेचना अच्छा रहेगा। हमेशा इस कारण पर ध्यान दें कि आप कहीं निवेश क्यों कर रहे हैं और सुनिश्चित करें कि जब वो फैक्टर नहीं बचा है तो आप एग्जिट ले लें। नंबर दो, शेयर बेचने से पहले जाने कि उद्योग में व्यवधान आ गया है। इसका मतलब यह हो सकता है कि कंपनी जिस उद्योग में काम करती है वो संरचनात्मक परिवर्तनों जैसे नियामक सुधारों से गुजर रही है। उदाहरण के लिए कुछ साल पहले डिस्क उद्योग फल फूल रहा था। लोग सेट टॉप बॉक्स और अन्य कनेक्शन खरीदने के लिए दौड़ रहे थे, इसे काफ़ी बढ़ावा भी मिला। हालाँकि अब ओटीटी प्लेटफार्मों ने झपट्टा मारा और एक झटके में मार्केट शेयर कैप्चर कर लिया। यह रातों रात हुए बदलाव की तरह लग रहा था। डीटीएच उद्योग का विकास जैसे रुक ही गया। इस कारण से फ्यूचर की टेक्नोलॉजी पर नज़र रखना महत्वपूर्ण है जो उस उद्योग को प्रभावित कर सकती हैं जहां आपने निवेश किया है। भले ही उद्योग ने अतीत में कितना भी अच्छा किया हो, भविष्य देखने और उसमें छिपे खतरों का पता लगाकर पोजीशन चेंज करना महत्वपूर्ण है। नंबर तीन, क्या आपकी पूंजी कम हो रही है? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप एक कामकाजी व्यक्ति हैं या एक अरबपति, सभी के पास पूंजी की सीमा है। इस वजह से अगर आपने अपनी सारी पूंजी एक निश्चित कंपनी के शेयरों में लगाई है, लेकिन निवेश का बेहतर अवसर सामने आता है तो आपको अपने पिछले शेयरों को बेच देना चाहिए और जिनसे बेहतर नतीजों की संभावना है उसमें निवेश करना चाहिए। नंबर चार, शेयर बेचने से पहले जाने क्या है कंपनी के फंडामेंटल। यह स्पष्ट रूप से सबसे महत्वपूर्ण कारण है। मान ले कि आपने ऐसी कंपनी में शेयर खरीदे हैं जिसमें स्थिर नकदी प्रवाह और कम कर्ज था। हालाँकि हाल ही में कंपनी ने कर्ज में डूबकर बुरे नतीजे देना शुरू कर दिया है या प्रमोटर इससे दूरी बनाते हैं या शेयर गिरवी रखते हैं। ऐसे में अपने शेयरों को तुरंत बेचना सबसे अच्छा है। कीमतें बढ़ने का इंतजार आपके कैपिटल पर बुरा असर डाल सकता है। नंबर पाँच, शेयर खरीदने वाले निवेशक क्यों बचें हाई डिमांड वाले शेयरों से? हमें याद रखना चाहिए कि खराब शेयरों को खरीदने के लिए कोई भी अच्छा समय नहीं है। उदाहरण के लिए आपको एक निश्चित स्टॉक का पता चलता है जिसे मीडिया ने सुर्खियों में रखा है क्योंकि यह हर दिन 52 वीक हाई मार रहा है। भले ही लोग इस शेयर को बड़े पैमाने पर खरीद रहे हैं, लेकिन प्रचार कम हो जाएगा और यह अपने असली मूल्य पर वापस आ जाएगा।
इसका मतलब है कि यदि आप प्रचार के साथ निवेश करते हैं तो आप पूंजी का एक हिस्सा खो देंगे, ऐसी संभावनाएं हैं। नंबर छह, खरीदने से पहले देखें कि उस उद्योग में वृद्धि हो रही है न। हमें यह देखना होगा कि आप जिस उद्योग में निवेश करते हैं क्या उसमें वृद्धि की कोई संभावना है या नहीं। हमें यह सोचना चाहिए कि उद्योग में विकास जारी रहेगा या नहीं। उदाहरण के लिए अपने आप से पूछें कि क्या लोग अभी से पाँच साल बाद इसका यूज़ करेंगे और यदि आपका जवाब हाँ है तब हम उस उद्योग में निवेश की अपॉर्चुनिटीज खोज सकते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है डिविडेंड्स के बारे में। हुला बालू। जब भी डिविडेंड की बात बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के बीच की जाती है तो वे लोग कहते हैं चलो अब शेयर होल्डर्स के लिए कुछ करने का टाइम आ गया है। इसका मतलब यह नहीं है कि कंपनी इसके पहले शेयर होल्डर्स के लिए कुछ नहीं कर रही थी। हो सकता है डिविडेंड न देना शेयर होल्डर्स के लिए ज़्यादा अच्छा साबित हो। यदि कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही होती है तो वह कंपनी के फ्यूचर ग्रोथ के लिए डिविडेंड को नए प्रोजेक्ट्स इन्वेस्टमेंट्स पर खर्च कर रही है या टेक्नोलॉजी चेंज पर खर्च कर रही है, जिससे कंपनी की एफिशिएंसी बढ़ती है और नई अपॉर्चुनिटीज मिलने पर उसे ग्रैब करने के काबिल होती है, जो अंत में शेयर होल्डर्स के लिए ही अच्छा साबित हो सकता है। आगे हम डिविडेंड के बारे में कुछ बेसिक जानकारियों को कवर कर लेते हैं। फर्स्ट, डिविडेंड क्या होता है? डिविडेंड किसी कंपनी के द्वारा उसके शेयर होल्डर को दिया जाने वाला कंपनी के नेट प्रॉफिट का एक हिस्सा होता है। कंपनी को जो भी लाभ होता है उसमें टैक्स और सभी तरह के दूसरे एडजस्टमेंट करने के बाद बची नेट प्रॉफिट को कंपनी के शेयर होल्डर में बराबर बराबर बांटा जाता है और जिस व्यक्ति के पास जितने शेयर होते हैं उस व्यक्ति को उसी अनुपात में डिविडेंड का लाभ प्राप्त होता है। जैसे अगर मेरे पास एबीसी कंपनी के सौ शेयर है जिस पे एबीसी ने पाँच रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड दिया, इसका मतलब मुझे कुल डिविडेंड मिलेगा सौ इंटू पाँच बराबर पाँच सौ रुपये। नेक्स्ट पॉइंट है डिविडेंड देने का फैसला। ध्यान देने वाली बात है कि डिविडेंड देना है या नहीं ये पूरी तरह कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के ऊपर निर्भर करता है। अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स चाहे तभी कंपनी डिविडेंड देने की घोषणा करती है। डिविडेंड देने का फैसला कंपनी की एनुअल जनरल मीटिंग में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर द्वारा किया जाता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि ज़्यादातर कंपनी जो मार्केट में नई होती है या जो इस पॉलिसी पर चलते हैं कि वे लाभ को वापस बिजनेस में ही लगाकर बिजनेस को और बढ़ाएंगे, ऐसी कंपनी डिविडेंड बहुत कम देती है। कुछ कुछ कंपनियां डिविडेंड नहीं देती है। डिविडेंड का कैलकुलेशन, इस बात को खास ध्यान रखें कि डिविडेंड हमेशा शेयर के फेस वैल्यू पर दिया जाता है और इसका कैलकुलेशन भी फेस वैल्यू पर ही किया जाता है।
जैसे किसी स्टॉक का करंट मार्केट प्राइस है पाँच सौ रुपये, लेकिन उस स्टॉक का फेस वैल्यू अगर दस रुपये है और कंपनी सौ प्रतिशत डिविडेंड देने का फैसला करती है तो इसका मतलब है शेयर का फेस वैल्यू है दस रुपये, तो सौ प्रतिशत डिविडेंड का मतलब है प्रति शेयर दस रुपये का डिविडेंड मिलेगा। ध्यान रहे, डिविडेंड का करंट मार्केट प्राइस से कोई लेना देना नहीं होता है। डिविडेंड कितने तरह के होते हैं? अंतरिम डिविडेंड, जब कंपनी फाइनेंशियल ईयर के भीतर ही क्वार्टरली डिविडेंड की घोषणा करती है तो इसे अंतरिम डिविडेंड कहा जाता है। फाइनल डिविडेंड, जब कंपनी फाइनेंशियल ईयर के अंत में एनुअल डिविडेंड की घोषणा करती है तब इसे फाइनल डिविडेंड कहा जाता है। डिविडेंड के फायदे। डिविडेंड एक पूरी तरह पैसिव इनकम है और एक बैलेंस्ड निवेश पोर्टफोलियो में डिविडेंड इनकम को भी शामिल किया जाता है। कंपनी अगर डिविडेंड देना चाहती है तो शेयर के फेस वैल्यू पर दे देती है, इसका करंट मार्केट प्राइस से कोई लेना देना नहीं है। डिविडेंड एक फिक्स्ड इनकम की तरह होता है। बड़ी बड़ी स्थापित और वर्षों पुरानी कंपनी अक्सर निश्चित समय पर डिविडेंड देती रहती है। डिविडेंड यील्ड क्या होता है? डिविडेंड यील्ड एक फाइनेंशियल रेशियो है जो स्टॉक के डिविडेंड कमाने की क्षमता को दिखाता है और इस तरह डिविडेंड यील्ड निवेशक को किसी स्टॉक के डिविडेंड कमाने की क्षमता और उसके शेयर के मार्केट प्राइस के बीच संबंध को बताता है। हमें शेयर के डिविडेंड वैल्यू को मार्केट वैल्यू से भाग देना होगा, तब डिविडेंड यील्ड निकल आएगा। डिविडेंड अनाउंसमेंट डेट्स, जब कोई कंपनी डिविडेंड देने की घोषणा करती है तो डिविडेंड तुरंत ही नहीं दे दिया जाता है, बल्कि डिविडेंड की घोषणा और डिविडेंड के पेमेंट के बीच चार प्रमुख डेट्स होते हैं और अंतिम डेट पर ही डिविडेंड का पेमेंट होता है। ये चार डेट इस प्रकार है। डिविडेंड डिक्लेरेशन डेट, यह वो डेट होता है जिस दिन कंपनी डिविडेंड देने की घोषणा अपने शेयर होल्डर को करती है। एक्स डिविडेंड डेट, यह वो डेट है जो लास्ट डेट होता है। इस डेट के बाद अगर किसी ने स्टॉक खरीदा है तो उसे डिविडेंड नहीं मिलेगा। अगर आपको किसी स्टॉक का डिविडेंड पाना है तो आपको इस एक्स डिविडेंड डेट से पहले उस स्टॉक को खरीदना होगा। रिकॉर्ड डेट, यह वो डेट होता है जिस दिन कंपनी अपने रिकॉर्ड बुक्स में ये देखती है अभी उसके शेयर किन किन लोगों के पास है। इस डेट पर कंपनी के रिकॉर्ड बुक में जिन लोगों का नाम रहता है वही शेयर का डिविडेंड पाने के हकदार होते हैं। डेट ऑफ डिविडेंड पेमेंट, यह वो डेट होता है जब कंपनी द्वारा वास्तव में डिविडेंड का पेमेंट किया जाता है। डिविडेंड देने वाली कंपनी कैसे चेक करे? डिविडेंड के संबंध में ध्यान रखने वाली बातें। डिविडेंड कंपनी के आफ्टर टैक्स प्रॉफिट में से दिया जाता है।
ध्यान दें कि डिविडेंड लाभ में से दिया जाता है और इसलिए अगर किसी वर्ष कंपनी को लाभ नहीं होता है तो वैसे तो कंपनी डिविडेंड नहीं देने की स्थिति में है, लेकिन फिर भी कंपनी अपने पुराने लाभ के रिजर्व कैश फंड से चाहे तो डिविडेंड देने की घोषणा कर सकती है। अगर कंपनी रेगुलर डिविडेंड दे रही है, इसका मतलब कंपनी रेगुलर लाभ कमा रही है और कंपनी फाइनेंशियली मजबूत है। कंपनी के ऊपर डिविडेंड देने का कोई कानूनी बंधन नहीं होता है। कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की सहमति से डिविडेंड देने या नहीं देने का फैसला किया जाता है। डिविडेंड आमतौर पर एनुअली दिया जाता है और बड़ी कंपनियां इसे क्वार्टरली भी पे करती है। हमें उन कंपनियों पर फोकस नहीं करना चाहिए जो ज़्यादा डिविडेंड देती हो। हो सकता है ज़्यादा डिविडेंड investors को लुभाने के लिए हो। आमतौर पर देखा गया है जो इन्वेस्टर डिविडेंड पर कम फोकस करते हैं, लॉन्ग टर्म में वही सबसे ज़्यादा डिविडेंड पाते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा डिविडेंड वाली नहीं अच्छी कंपनीज पर फोकस करते हैं जिनकी डिविडेंड को लेकर पहले से ही पॉलिसी कंसिस्टेंट होती है। वो लॉन्ग टर्म में बार बार पॉलिसी को चेंज नहीं करते और डिविडेंड को अर्निंग के हिसाब से रखते हैं। नेक्स्ट चैप्टर, इन्वेस्टर को यह पांच चीजें नहीं करनी चाहिए। फर्स्ट, प्रमोशनल कंपनीज के शेयर नहीं खरीदना है। हमें उन कंपनियों में निवेश नहीं करना है जो जस्ट अभी शुरू हुई है, बल्कि हमें उन पुरानी कंपनियों में निवेश करना है जो सक्सेसफुल तो है परंतु और आगे बढ़ने के लिए नए प्रोडक्ट्स और इनोवेशन पर वर्क कर रही है। हमें उन कंपनियों में निवेश नहीं करना है जिसे दो वर्ष से कम समय हुआ है बिजनेस में आए हुए या अभी तक वो प्रॉफिटेबल नहीं है। अभी इस प्रकार की कंपनियों में बिजनेस रन करने की सभी क्वालिटी नहीं होती, जिसके कारण इस प्रकार की कंपनी या स्टार्टअप के डूबने के अच्छे चांस होते हैं। नेक्स्ट है, सिर्फ इसलिए स्टॉक न खरीदें क्योंकि आपको इसकी एनुअल रिपोर्ट का टोन पसंद है। काफ़ी लोग सिर्फ एनुअल रिपोर्ट के वादों से खुश होकर इन्वेस्ट कर देते हैं या उनके मैनेजमेंट की कमेंट्री सुनकर खुश हो जाते हैं और इन्वेस्ट कर देते हैं। आमतौर पर देखा गया है कि वो सिर्फ एक अच्छी स्टोरी पढ़ रहे होते हैं जो शायद इम्प्लीमेंटेबल ही न हो। कंपनी अभी कोई परफॉर्म कर न रही हो और सिर्फ एनुअल रिपोर्ट सुंदर बनाकर और फ्यूचर के लुभावने वादे करती है, उस कंपनी में इन्वेस्ट न करें। नेक्स्ट है, यह न माने कि यदि प्राइस टू अर्निंग रेशियो बहुत हाई पर है तो स्टॉक बहुत ओवर वैल्यूड है। यदि कंपनी बहुत समय से मार्केट में है, हमने जो पंद्रह पॉइंट्स कवर करे थे वो सब उसमें है और बहुत हाई वैल्यूएशन पर है, तो यह ज़रूरी नहीं उसके वैल्यूएशन कम होंगे या वो नीचे आएगी। अच्छी कंपनियों को मार्केट हमेशा प्रीमियम पर ही रखता है, क्योंकि यदि एप्पल या आलमंड्स में खास गुण है तो वो महंगे ही बिकेंगे।
मार्केट एक्सपेक्ट करता है कि कंपनी ने जिस तरह पहले अपनी इमेज बनाई है उसी तरह वो आगे भी परफॉर्म करेगी और आगे भी वो प्रीमियम पर ही मिलेगी। इसलिए ऐसी कंपनियों के नीचे आने की संभावना सिर्फ तब होती है जब पूरे मार्केट का सेंटिमेंट खराब हो, तब वो शेयर थोड़ी देर के लिए नीचे आ सकता है और जैसे ही कुछ सुधार होगा वो सबसे पहले ऊपर जाएगा। नेक्स्ट है छोटे छोटे पैसों के पीछे रोना नहीं चाहिए। कंपनी का शेयर प्राइस 502 चल रहा है और इन्वेस्टर उसके शेयर प्राइस को 500 पर आने का इंतजार कर रहा है। वो 500 पर आता ही नहीं है और वो 5 साल बाद 502 से 26,000 पर चले जाता है। दो रुपये बचाने के चक्कर में उसने बड़ा अनकॉमन प्रॉफिट छोड़ दिया। इसे फाइनेंशियल स्टुपिडिटी कहते हैं। इसलिए छोटे छोटे पैसों के बारे में कभी नहीं सोचना चाहिए, नहीं तो गाड़ी छूट जाती है और हम रोते रहते हैं। नेक्स्ट चैप्टर यह पांच और कार्य है जो investors को नहीं करने चाहिए। फर्स्ट पॉइंट है विविधीकरण पर अधिक जोर न दें। डाइवर्सिफिकेशन पर बहुत ज़्यादा जोर नहीं देना चाहिए। वैसे हमने डाइवर्सिफिकेशन या विविधीकरण करने के फ़ायदे के बारे में बहुत सुना है, परंतु सिर्फ इसलिए डाइवर्सिफिकेशन नहीं करना चाहिए कि पैसे डिवाइड रहे और एक साथ सब न डूबे। इस प्रकार का डाइवर्सिफिकेशन एक ही जगह पैसे इन्वेस्ट करने से ज़्यादा नुकसानदायक साबित हो सकता है। जब हमें केमिकल या रियल्टी के बारे में ज़्यादा जानकारी न हो और हम वहां इन्वेस्ट कर दे तो इसके बुरा साबित होने की अच्छी संभावना है। इसके स्थान पर हम इंडेक्स की पांच कंपनियों में पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं जिनका एक दूसरे सेक्टर से कम लेना देना हो। तब एक सेक्टर में प्रॉब्लम होगी तो हमारी दूसरी कंपनी के पैसे थोड़े सेफ रहेंगे। हमें कंपनी में कैपिटल का मैक्सिमम 10 से 20 परसेंट ही इन्वेस्ट करना चाहिए। छोटी कंपनियों में हमें सिर्फ वही पैसे निवेश करना चाहिए जो चले भी जाए तो डेली लाइफ में ज़्यादा फर्क न पड़े। छोटी कंपनियों में बिल्कुल छोटा कैपिटल ही निवेश करना चाहिए। सेकंड पॉइंट है, मार्केट गिर जाए तब भागना नहीं, एंट्री लेनी चाहिए। जब मार्केट गिर जाती है तो आमतौर पर लोग भाग जाते हैं, पर ऐसा करने के स्थान पर हमें एंट्री लेनी चाहिए ताकि जब सब नॉर्मल हो जाएं तो हमें मोटा मुनाफा हो। जैसे यदि मार्केट हेल्थ क्राइसिस के कारण गिरा है तब pharma sector, medical hospital sector attractive हो जाते हैं। हम इन पर भी फोकस कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट है, उन चीज़ों पर फोकस न करें जो ज़रूरी नहीं होती। पास्ट के हिसाब से फ्यूचर का प्रिडिक्शन कोई नहीं कर सकता, इसलिए पास्ट में जो हुआ है उस पर कंपनी का फ्यूचर डिसाइड करने की ज़्यादा कोशिशें न करें। हो सकता है कंपनी ने पास्ट में बहुत अच्छा परफॉर्म किया था जब शेयर की प्राइस बहुत ऊपर चली गई थी, परंतु अब भी ऐसा ही हो ज़रूरी नहीं। इसलिए कंपनी के प्रेजेंट को देखकर ही कंपनी के फ्यूचर के बारे में सोचा जाना चाहिए, फालतू की चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। फोर्थ पॉइंट है।
सही ग्रोथ स्टॉक खरीदते वक्त प्राइस और टाइम दोनों पर विचार करना चाहिए। कंपनी हमारे 15 पॉइंट्स पर खरी उतरी, पर जब हमने शेयर देखा और प्राइस देखी तो वो अपनी इंट्रिंसिक वैल्यू से ऊपर कारोबार कर रही हैं। हमने सोचा कि प्राइस जब यह इंट्रिंसिक वैल्यू पर आएगा तब खरीदेंगे, पर ऐसा हुआ ही नहीं। शेयर प्राइस वहां तक आए ही नहीं, इसके बजाय और ऊपर चली गई। इसके बजाय हमें देखना चाहिए कि कंपनी कुछ नया करती है तब प्राइस नीचे आती है, या रिजल्ट आते हैं तब नीचे आती है, या और किसी कारण से प्राइस नीचे आती है तब खरीदना चाहिए। हो सकता हमने जो कैलकुलेशन लगाई और शेयर बाय किया, परंतु प्राइस तो उससे भी नीचे चले जाए, ऐसा भी संभव है। परंतु ऐसा भी संभव है लोग शेयर को इंट्रिंसिक वैल्यू पर खरीदे और प्राइस वहां से भी नीचे चले जाए। मार्केट में हमेशा सारी सिचुएशन पॉसिबल होती है, हम किसी पर भी आंख बंद करके विश्वास नहीं कर सकते, इसलिए सही टाइमिंग जैसी मार्केट में कोई चीज़ नहीं होती। इस पर विश्वास न करें, मार्केट को शायद ही कोई टाइम कर सकता हो। पांचवा और आखिरी पॉइंट है, हमेशा भीड़ फॉलो न करें। एक कंपनी का प्रॉफिट बढ़ या घट सकता है मैनेजमेंट चेंज होने पर या बिजनेस मॉडल चेंज होने पर या फिर डिमांड चेंज होने पर। हमें कंपनी से नहीं अपने प्रॉफिट से प्यार करना चाहिए जो इन सभी के आधार पर चेंज हो सकती है। यदि हमें लगता है कि यहाँ कुछ गलत डिसीजंस लिए गए हैं जो अब चेंज नहीं हो सकते, भले ही सबको वो अच्छे लग रहे हो और आपको कुछ गलत लग रहा हो, तो अपनी सुने, अपने प्रॉफिट कैपिटल के बारे में सोचें और डिसीजन लें, न कि किसी और के कहने पर कुछ करें। यदि आपको यह ऑडियो बुक पसंद आए हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही और ऑडियो बुक सुनने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। हम आने वाली वीडियोस में क्वालिटी को और सुधारने की कोशिश करेंगे।